भगवार ने कहा कि आब हमें आज्या दीजिए दश्रत जी ने कहा वसिस्ट जी ने कहा जनक जी अब विदाई होनी चाहिए विदा की बेलाई हो राम विदा मांगत कर जोरी कीन प्रणाम बहोरी बहोरी राम विदा मांगत कर जोरी कीन प्रणाम बहोरी बहोरी पुनि धीर जदर किमर अंकारी बार बार भेटाई महकारी पुडि धीर जदर कुवर अंकारी बार बार बेटाई महतारी सिये विलो की धीर पा भागी रहे कहा वत परम विराई सिये विलो की धीरता भागी रहे कहा वत परम विराई सिये विलो की धीरता भागी रहे कहा वत परम विराई पुनी पुनी सिये गोद कर लेही देही असी सिखावन देही पुनी पुनी सिये गोद कर लेही देही असी सिखावन देही सास ससुर गुरु सेवा करे हूँ पति रुख लखे आयस अनुसरे हूँ सास ससुर गुरु सेवा करे हूँ पति रुख लखे आयस अनुसरे हूँ मा क्या कह रही है कि वैदेही सास ससुर की सेवा करे हूँ गुरु यानी स्रेष्ट जो है बड़े जो है अग्रज जो है उनका मान सम्मान रखे लेकिन पति के लिए क्या कहा पति रुख लख पति पतली के बीच में बोलने की जरूरत नहीं होती वो क्या चाहते हैं वैसा ही मन बनाना अलकनंदा हो न बहुत बड़ी हो बड़ी बिशाल हो बड़े पाट है अलकनंदा के अगर आप देखोगी जहां अलकनंदार गंगा जी का मिलन होता है न तो गंगा जी की धार छोटी है और अलकनंदा की धार बड़ी है पर जब अलक नंदा गंगा जी में अपने को समर्पित करती है तो ये नहीं कहती के गंगे आज से तुम अलक नंदा कहलाना अलक नंदा कहती है के गंगे आज से मैं अपने आपको समर्पित कर रही हूं तो अपने नाम का भी त्याग करके तेरे नाम को शिरोधारिये करें इसलिए भारत की पुत्रियां अपने पीता के गोत्र का त्याग करके पती के गोत्र को स्विकार करती है यह समर्पन है भले ही कितने बड़े हों हम दिराटों गुणी हों पर परीत और प्रेम में समर्पन जरूरी होता है व्याकुल पूरा जनक व्याकुल भगवती बैदेई के लिए सुक सारी काएं रोएं गुएं रोईं पशु पक्षी रोएं गली वीथियां व्याकुल हो गई बैदेई जा रही है दारुन है, दुशकर है, मुश्किल है, किन्तु करते हैं माता पिता अपने कलेजे के टुकडे समर्पित करते हैं जनक नगरी व्याकुल है, विदेह की, वैदेही के वियोग से पर अयोध्या धन्ने है आगमन से, बारात के आगमन से प्रसन्नता कहां आती है जहां उपलब्दियों पे द्रिष्टी होती है जो नहीं मिला उस पर द्रिष्टी नहीं होती याचक की तरह खड़े हुए थे दशरुत हाथ थेला कर जनक जी के सावन बड़ा वो नहीं होता जो पाता है बड़ा वो होता है जो देता है इसलिए हमें याचा के यह भी नम्रता और याद रखना लखनवु बालो पुत्र और पुत्री के पिता को समधी बोलते हैं क्या बोलते हैं दोनों आपस में क्या होते हैं समधी और धी कहते हैं बुद्धी को संधी वो जिनकी बुद्धी का इस्तर वैचारिक एक होता है एक धरातल पर जो खड़े हो वो इतना बड़ा और यह हम पगड़ी रखें चर्णों में बार-बार भैभीत होते रहें डरते रहें यह सम्मंद नहीं है यह तो विक्रती है संधी वो जो वाईचारिक धरातल पर कोई बड़ा नहीं कोई चोटा नहीं और यहां तो श्री चक्रवर्ती समराट जनक के सामने कहते हैं कि हम याचक हैं हम बिखारी आप आप देने वाले दाथा है पुत्रियों की तरह संभाल के रखना कवशल्या नहीं कहा ऐसा राणियों को समराट ने कहा कि वैदेही को आखों की पुत्ली की तरह पलकों के जैसे जैसे पलके पुत्ली को संभाल के रखती हैं देखिए यह तब संभव होता है जब परिवार संत से जुड़ा होता है विश्वामित्र जी के साथ दश्रत जी ने जब विश्वामित्र जाने लगे तो हाथ जोड कर कहा कि मुझे नहीं पता गुर्देव मेरा शरीर कब तक रहेगा लेकिन जब तक मेरा शरीर है तब तक आप जरूर दर्शन दीजिएगा और मेरे शरीर रहने के ना रहने के बाद भी मेरी संतानों के उपर अपनी क्रपा द्रिष्टी बनाए रखी कैसा प्रेम, कैसी प्रीत, आधर्मान, संबान, रिष्टों को, सम्मंदों को समझना हो तो राम चरितमानस का रोज पारायन करना चाहिए और एक बात इसमन रखिएगा सुन्दर कांड का पाठ अच्छी बात है लेकिन अयोध्या कांड को भी जरूर पढ़ना चाहिए हम तो सोचते हैं कि पूरे भारत में एक महात्मा ने मुझे कहा कि दीदी मा भारत अंदवी स्वासों में अपनी श्री को खो बैठा है क्यों ना भारत के प्रतेक घड़ में उपनिशदों का इशादी नौ उपनिशदों का संताने वाचन का हमारी संतानों को तो पता ही नहीं धर्म का मर्म क्या है तो चलो संस्कृत नहीं जानते पर रामचरित मानस तो जानते है ना पढ़ सकते है ना एक-एक पल एक-एक जीवन के हर अर्थ को सार्थक कर दिया है सामने रख दिया विश्वा मित्र चलन नितक चाही राम सप्रेम विने बस रहे वो रोज कहते है गुरुजी आज हम जा रहे तो राम जी चरण पकड़ लेते हैं नहीं जानते हैं ये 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 भावना है ना